Hello everyone, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल digitech gyan में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ETT admission के लिए आपने एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिल करना है, कैसे आपने रजिस्ट्रेशन करनी है, कैसे आपने फ़ीस को पे करना है और कुछ इंस्ट्रक्शन जो हैं वो आपने ध्यान में रखनी है। तो ये सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। तो जो लोग चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कोई भी नई अपडेट आएगी आपको मिलती रहेगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको ऐसे से पंजाब की वेबसाइट पर लिंक मिल जाएगा admission to two year D El Ed E T T admission का। तो यहाँ पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर डैशबोर्ड मिल जाएगा admission to two years D El Ed course 2022-24। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर न्यू लिंक मिल चुका है, क्लिक है टू रजिस्टर, और यहाँ पर आपको इसके रिगार्डिंग जो नोटिफिकेशन है वो भी इसका लिंक प्रोवाइड यहाँ पर कर दिया गया है। जो भी इंस्ट्रक्शन है आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले हमें रजिस्टर करना होगा, उसके बाद हमें लॉगिन करना है। तो रजिस्टर करने के लिए इस लिंक पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमें कुछ इंस्ट्रक्शंस मिल जाएंगी। तो हमें इन इंस्ट्रक्शन को बड़े ही ध्यान से पढ़ लेना है और यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक करने के बाद प्रोसीड बटन पे क्लिक कर देना है। तो कुछ ज़रूरी बातें हैं यहाँ पर आपको बताई गई हैं, वो ध्यान से आपने पढ़ लेनी है, उसके बाद ही आपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है। तो उसके बाद हमने यहाँ पर प्रोसीड बटन पर क्लिक करना है अपने रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद अपना जो फॉर्म है वो प्रिंट कर सकते हैं आप। तो इस अब हम देख सकते हैं जो हमारा फर्स्ट फॉर्म है रजिस्ट्रेशन के लिए, यहाँ पर हमें कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। तो उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि जैसे आप भी देख सकते हैं काफ़ी इजी फॉर्म है। तो यहाँ पर आपको अपना नेम सेलेक्ट करना है, फादर नेम भरना है, मदर नेम, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। उसके बाद आपने यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल जो भी है। उसके बाद आपने यहाँ पर अपना जो मोबाइल नंबर है करंटली वर्किंग चल रहा है। इसके बाद जो भी आपकी कैटेगरी है आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी सारी कैटेगरीज है, उसमें सेलेक्ट कर लेंगे। ईमेल आईडी फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पॉइंट जो है वो Punjabi pass at tenth level, तो यहाँ पर येस नो फिल करेंगे। उसके बाद आपने अपना कोई पासवर्ड चॉइस करना है और कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के बाद आपने रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाएगी। आपको मोबाइल पर भी एक एसएमएस आ जाएगा और नेक्स्ट आप स्क्रीन में भी देख सकते हैं, यहाँ पर भी आपको एक मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो चुकी है, आप रजिस्टर्ड हो चुके हैं। नीचे एक लिंक मिल जाएगा, क्लिक here to login. तो हमें इस लिंक पे क्लिक करना है। तो जैसे ही हम इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप नेक्स्ट देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है और हमने जो पासवर्ड रखा था वो यहाँ पे हमने फिल करके लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो हमें अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमने अपनी जो सारी इन्फॉर्मेशन है वो फिल करनी है। तो यहाँ पर आपको ग्रीन टैब में आप देख सकते हैं एक लिंक है फिल एप्लीकेशन फॉर्म, तो हमें इस टैब पे क्लिक करना है। तो इस लिंक पे क्लिक करने के बाद हम जो भी हमारी क्वालिफिकेशन है उसको फिल करेंगे। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म में जो आपकी इंफॉर्मेशन है वो सारी ऊपर आ जाएगी। उसके बाद आपने कुछ कॉलम्स हैं वो फिल करने हैं। तो सबसे पहला जो कॉलम है आप मैरिड अनमेरिड इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। तो सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर सब्जेक्ट चॉइस करेंगे, subject passed at tenth level. तो यहाँ पर English, Hindi, math, Punjabi, science, social study, ये छः सब्जेक्ट हैं जो हमें टिक करने हैं। अगर कोई सब्जेक्ट हमने यहाँ पर नहीं स्टडी किया है तो हम उसे अनटिक कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर टेंथ और ट्वेल्थ की जो क्वालिफिकेशन है वो आपने फिल करनी है। अगर आपने कोई ग्रेजुएशन की है या कोई और क्वालिफिकेशन प्राप्त की है तो वो यहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन फिल नहीं होगी। यहाँ पर roll number, passing year, board, university, marks obtained, total marks, percentage, इसी तरह ट्वेल्थ क्लास का भी ये सारा सेलेक्ट करना है। यहाँ पर स्ट्रीम सेलेक्ट कर लेंगे, आपकी कौन सी स्ट्रीम है, कितने मार्क्स आए हैं, टोटल मार्क्स कितने हैं और परसेंटेज अपने आप आ जाएगी यहाँ पे। उसके बाद हमने एड्रेस फिल करना है, तहसील, डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेंगे, कौन सी आपकी डिस्ट्रिक्ट है। तो सिलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पर पिन कोड फिल कर देना है। उसके बाद हमें यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट की जो डाइट है, आपके डिस्ट्रिक्ट की जो भी डाइट होगी वो हमें यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है और अपडेट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप बड़े ही ध्यान से फिल कीजिएगा अपने डॉक्यूमेंट्स के अकॉर्डिंग। और आप आप देख सकते हैं ऊपर एक मैसेज आ गया है कि आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो सक्सेसफुली अपडेट हो चुकी है। तो अभी अगर आप कोई करेक्शन करना चाहते हैं तो करने के बाद आपने अपडेट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। यहाँ चेक बॉक्स पे क्लिक करने के बाद लॉक कर देनी है एप्लीकेशन को। एप्लीकेशन को लॉक करने के बाद आप कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते हैं। तो अभी हमें यहाँ पर क्लिक है टू पे ऑनलाइन, तो अब हमें यहाँ पर फ़ीस को पे करने का लिंक मिल चुका है। तो जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगी pay with credit card, debit card, net banking या फिर आप यूपीआई के द्वारा भी पेमेंट अपनी कर सकते हैं। तो जैसे ही आप अपनी पेमेंट को कर लेंगे तो आपको मैसेज मिल जाएगा कि आपकी जो पेमेंट है वो रिसीव्ड हो चुकी है। बट अगर आप बैक करके वापस आएंगे तो आपको वहाँ पर जो फ़ीस है वो कंफर्म नहीं होगी, क्योंकि जो फ़ीस आप पे करेंगे उसको कंफर्मेशन के लिए कुछ समय लगता है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपने फ़ीस पे कर दी है और आप दोबारा से चेक करेंगे तो आपको वहाँ पर सारा प्रोसेस दोबारा से फिर पुराना ही मिलेगा, क्योंकि जो फ़ीस होगी वो कंफर्मेशन में थोड़ा समय लगता है। तो आप कुछ समय बाद चेक करिएगा तो आपको नेक्स्ट जो भी ऑप्शन आएगी तो वहाँ से आप अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको प्रिंट कर सकते हैं। आपके द्वारा जो फ़ीस पे हो जाएगी उसके बाद आपको लिंक मिलेगा, वहाँ पर लिखा होगा कि प्रिंट योर एप्लीकेशन फॉर्म, तो वहाँ से आप अपने जो एप्लीकेशन फॉर्म है इसको प्रिंट कर सकते हैं। तो जो फ़ीस कंफर्मेशन है वो ट्वेंटी फोर आवर्स तक या ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद तक का समय होता है। तो कोशिश करिए, जैसे आज आपने फ़ीस को पे कर दिया है तो कल सुबह तक आप चेक करिए तो आपकी जो फ़ीस है वो पेमेंट हो जाएगी। तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो इसलिए आपने जो भी इंफॉर्मेशन फिल करनी है बड़े ही ध्यान से फिल करनी है। ईमेल आईडी, अपना मोबाइल नंबर, आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो बड़े ध्यान से फिल करनी है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपकी जो भी एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन होगी, जैसे ग्रेजुएशन है या कोई और डिप्लोमा डिग्री आपने की हुई है, वो इंफॉर्मेशन यहाँ पर फिल नहीं होगी। और जब आपकी मार्क्स भी बनेंगे तो वो आपके टेंथ और ट्वेल्थ के जो मेरिट बनेंगी उसके अकॉर्डिंग ही आपकी मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। उसके बाद आपकी जो काउंसलिंग होगी। तो इस प्रोसेस के बाद मेरी नेक्स्ट जो वीडियो आने वाली है कि इसमें जो भी एलिजिबिलिटी है वो तो सारी मैंने आपको बता दी थी। अब नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उसमें हम बात करेंगे या इसका जो सिलेबस है वो क्या रहेगा और कुछ और भी बातें करेंगे रजिस्ट्रेशन के बाद क्या प्रोसेस होगा काउंसलिंग का और मेरिट का। तो इसी तरह की और वीडियो की जानकारी लेने के लिए हमारे साथ बने रहिए। और अगर आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि एडमिशन होने तक हम ईटीटी संबंधी जो भी नई अपडेट्स आएंगी वो आप तक लाते रहेंगे। तो अगर आपकी कोई क्यूरी है या कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, तो हम कोशिश करेंगे उसको सॉल्व किया जाए या आपके क्वेश्चन का जो है वो रिप्लाई ज़रूर किया जाए। इसके अलावा मेरा टेलीग्राम चैनल है digitech gyan, वहाँ पर भी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। ईटीटी संबंधी कोई भी नई अपडेट आती है या कोई डॉक्यूमेंट्स आएंगे तो वो वहाँ पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। स्टूडेंट्स ग्रेजुएशन कर रहा है और लास्ट ईयर है, फाइनल ईयर है या एक दो महीने में उनके एग्ज़ाम होने वाले हैं तो वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि उनकी जो ट्वेल्थ क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है, तो वो भी इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो जब उनका रिज़ल्ट आएगा तब वो ईटीटी में एडमिशन के लिए जा सकते हैं, क्योंकि अक्टूबर मंथ तक जो इनका काउंसलिंग का प्रोसेस होगा, मेरिट का प्रोसेस होगा, वो अक्टूबर तक चलेगा और अक्टूबर में इनकी जो क्लासेस है वो स्टार्ट होंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं हमारी किसी और नेक्स्ट जानकारी वाली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।